freefire में शायद ही कोई ऐसा जगह होगा जहां पे आप एनिमी को मार सकते हो बट एनिमी आपको नहीं मार सकता और उसे पता भी नहीं चल सकता। तो मैं बताता हूँ वो जगह। व्हाइट स्पोर्ट्स कार को ऐसे लाओ, यहाँ पे जो वेंडिंग मशीन है इसके साइड पे ऐसे इसको लगा देने का, फिर ध्यान से गाड़ी पे सिट करके एग्जिट करना है। और देखो आप कहाँ पे होगे। देखो भाई मैं भी वेंडिंग मशीन के अंदर हूँ, तो यहाँ पे मुझे कोई भी कुछ भी कर ले उसको पता नहीं चलेगा मैं कहाँ पे हूँ। एंड सबसे बेस्ट थिंग ये है कि जब आप इस वेंडिंग मशीन के अंदर आ जाओ, आपके दोस्त को ये बोलना है कि गाड़ी लेके यहाँ से दूर चला जा, और देखो कुछ भी विजिबल नहीं होगा सामने वाले एनिमी को, बस आपका जो शू होगा ना वो थोड़ा सा दिख सकता है। और ध्यान रखना जब एनिमी आपके पास आए तो अंदर से नहीं मारने का, उसके अंदर से बाहर आ जाना है और तब एनिमी को ढोप डालना है और उसे करना है सरप्राइज अटैक। वीडियो में मजा आ रहा है तो अभी इसे लाइक कर लो और ऐसी टिप्स और जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को दबा लो। हम सभी को पता है कि घर के अंदर घुस के एनिमी को मारना कितना ज्यादा हार्ड रहता है, क्योंकि बंदे लोग जो होते हैं वो घर के अंदर प्रिपेयर होते हैं। तो उसे बचने के लिए एक बहुत ही क्रेजी टिप है, आपको गाड़ी को ऐसे लाना है जिस भी घर के अंदर आपको जाना है, मोस्टली घर के पास ऐसे लेके गाड़ी को सटा देने का, फिर गाड़ी पे जाके सेट करना है और गाड़ी से एग्जिट कर लेना है। और देखो आप कहाँ पे होगे। मजे की बात ये है कि मोस्ट ऑफ the घर पे ये जो बग है ये काम करता है। तो आपको ध्यान रखना है कि अगर अंदर बंदा कैंप कर रहा है या फिर आपको वेट कर रहा है मारने के लिए तो आप ऐसा कर सकते हो, या फिर आपको अगर पता चल जाता है कि एनिमी को भी ये ट्रिक पता है तो आप वो वाले जगह पे लेके लैंडमाइन लगा सकते हो, ताकि अगर वो अंदर आता है ना तो एक ही बार में खल्लास हो जाएगा। And the trick is so simple. देख सकते हो मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, मेरे दोस्त लोग जो हैं वो घर के अंदर कैसे आ रहे हैं और टेलीपोर्ट होते जैसे दिख रहे हैं, मजा आ रहा है। आप लोग भी अपने फ्रेंड लोग के साथ ट्राई करना। अब आपको ये लग रहा होगा कि ये सारी चीजें तो सिर्फ व्हाइट स्पोर्ट्स कार के साथ होते हैं, तो नहीं, आप इस चीज का मजा उठाने के लिए बाइक, लैम्बोर्गिनी और व्हाइट स्पोर्ट्स कार तीन चीज का यूज कर सकते हो। वैसे मैं आपको तीन स्पेसिफिक जगह बता देता हूँ। क्लॉक टावर के नीचे जो ये वाला जगह है, यहाँ पे आप बाइक ला के इस वैन के अंदर घुस सकते हो। आपको हैंगर के साइड पे एक ट्रक दिख रहा होगा, वो वाला जगह है, यहाँ पे आप ला के लैम्बोर्गिनी के अंदर से भी घुस सकते हो। I mean ये ट्रक नहीं है, ये एक बस टाइप का शो कर रहा है। अगर गलती से भी कभी बंदे आ जाए आपके सामने तो भी आप लोग फायर मत करना गलती से भी, क्योंकि आपके एलिमिनेट होने की चांसेस बहुत ज्यादा है। अगर आपको बंदे दिखते हैं तो आप एक काम कर सकते हो, सिंपली इस गाड़ी के अंदर से बाहर निकलना है और आप उनको खत्म कर सकते हो। और व्हाइट कार जो सबसे क्रेजीएस्ट पॉइंट में भी बताने वाला हूँ, ये देखो, हाँ भाई क्लॉक टावर और आपके दिल के भी बहुत ज्यादा करीब है वो जगह। देखो यहाँ पे आपको गाड़ी इसके अंदर लाके ऐसे रख देने का, और जब आप इससे लीव करोगे, I mean आपको सेट करके लीव करना है, ड्राइव करने से नहीं होगा, तो आप डायरेक्टली इसके अंदर आ जाओगे। और मजे की बात है कि आप यहाँ पे कितना भी टाइम कैंप कर लो किसी को नहीं पता चलेगा। अगर एनिमी आपके ऊपर दिखता है तो इसके अंदर से फायर नहीं करना, बस दो जंप लगाने हैं जिससे कि आप इसके ऊपर उठ जाओगे और तब आप इजीली उसको धोपला कर सकते हो, आई I mean mean, उसका घपला कर सकते हो। कभी कभार क्या होता है आप अंदर नहीं आ पाते हो और आके भी थोड़ा बाहर निकल जाते हो, तो आपको क्या करना है, जब अंदर आ जाओ ना फट से सेट कर लेना और थोड़ा आगे आपके आप स्टैंड कर सकते हो और इसके अंदर आके आप कुछ भी मजे कर सकते हो। बस आपको एक बारी अंदर सही से घुसने का, ठीक है।
आफ्टर ऑल ये एक फन ट्रिक है, इसका आप और आपके स्क्वाड मिलके मजे ले सकते हो। केप टाउन के जो सीमेंटेड वाले घर है वो पूरा कॉर्नर राइट पे जो होता है वो वाले घर पे आ जाना। ऐसे गाड़ी को ये वाले कॉर्नर पे सटाना है जहां पे पूरा एंड हो घर का, ठीक है। और फिर देखो गाड़ी से आपको लीव करना है, सेट करके लीव करना है और देखो आप कहाँ पे होगे, आप अंदर चले आओगे। और मजे की बात है आप इस अंदर से पूरा ऊपर का व्यू ले सकते हो, मजे कर सकते हो। मोस्टली इसको क्लासिक मैच पे करना, क्योंकि रैंक मैच से आप इससे अंदर से बाहर नहीं जा सकते, तो मजे कर सकते हो <laughs> बट रैंक तो माइनस हो जाएगा। This is a really crazy tip जब आप रैंक पुशिंग कर रहे हो और आप ब्रिज कैंपिंग कर रहे हो, क्योंकि मोस्टली टाइम क्या होता है, लोग आपको ब्रिज के ऊपर, अगर आप कहीं पे भी कैंप कर रहे हो तो देख लेते हैं, तो आपको ब्रिज के ऊपर कैंप नहीं करना, ब्रिज के नीचे कैंप करना है। लाइक देख सकते हो मेरा फ्रेंड जो है वो जमीन के अंदर घुसा हुआ है, बट वो ब्रह्म राक्षस लिया है, उसका सर थोड़ा सा दिख रहा है। बट मैं ऐसा चीज बताऊंगा जिससे कि आप बिल्कुल नहीं दिखोगे, आप अंदर से भी इस जगह से फायर कर सकते हो। देखो गाड़ी को बिल्कुल लाके ऐसे इस ब्रिज के नीचे सटा देने का, फिर गाड़ी को ड्राइव करके उससे एग्जिट कर देने का है। और देखो क्या होगा, आप एक ऐसे जगह पे चले जाओगे जहां पे आप अंदर से बाहर निकल सकते हो, बट पूरा नहीं, आपको सेट करके रखना है। जब एनिमी आपके सामने आए तो उसको घोप देना है, क्योंकि भाई ये एक ऐसी जगह है जहां पे आप इसके अंदर रह के भी फायर कर सकते हो, नेड कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो। थोड़ा सा लाइव एग्जांपल देखना है। देखो मेरे सामने एक बंदा जा रहा है, उसको मैंने कूट दिया पूरा। ओके काम करते हैं, उसका एक और टीममेट जो है लेफ्ट से कूद कूद के आ रही है, ठीक है, उसको मैं पूरा ध्यान रखा हूं, जो उसको बस आगे आने दो। मैं काम करता हूँ, नेड कुक करता हूँ इधर से। Let's go बेटी, आजा आजा आजा। ओके वो आ रहा है, यहाँ पे देखो सेवेंटी सिक्स का डैमेज खाया और ये ले बेटे। वैसे अगर आप सोलो हो गए तो ये चीज ट्राई कर सकते हो, बट किसी को मारना नहीं, क्योंकि आपको स्क्वाड जिंदा नहीं छोड़ेगा। और अगर आप स्क्वाड पे हो तो आप इस चीज का जरूर से लुत्फ उठाना। अभी मैं आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने वाला हूँ जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है एक मैच के अंदर, वो है पैन। आप सोच रहे होंगे यार पैन तो पता है, बट कितना ज्यादा सुरक्षित है वो, तो आपको पता होगा मोस्टली गेम पे बहुत ज्यादा लोगों को पसंद है M four A one three. तो आप अगर एक पैन अपने पिछवाड़े पे लेते हो ना, तो आपको पता है आप कितना अपने हेल्थ को बचा सकते हो। लाइक देखो मेरे सामने एक बंदा खड़ा है, मैं उसको M four A one three chip जिस पे लगा हुआ है उससे मार रहा हूँ और उसको एक भी गोली नहीं बच रहा है। देख सकते हो उसके पैन पे सारे के सारे गोली लग रहे हैं, उसको लिटरली एक भी गोली नहीं बचा। एंड अभी हम बात करने वाले हैं, अगर आपके सामने एक बंदा पैन लेके खड़ा है तो आपको कौन सा गन प्रीफर करना चाहिए। अगर आपके मैच में आपको एम फोर ए वन के जगह एम सिक्सटी थ्री मिल जाए ना, देखो यहाँ पे सामने मेरा एनिमी जो है वो अपने पिछवाड़े पे रखा है पैन और मैं उसको मारने वाला हूँ एम सिक्सटी थ्री गन से, और देख सकते हो डैमेज थोड़ा सा कम जा रहा है बट इतना पड़ रहा है कि वो बंदा थोड़ी देर के बाद खत्म हो जाए। I think अब आपको पता चल गया कि पैन एक मैच में कितना ज्यादा यूजफुल है। सोलो सर्वाइवर के लिए एक क्रेजी टिप लेके आया हूँ, आपको शायद से मैं ये वाला जगह mythbusters पे दिखाया होगा, अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पे लिंक दिख रहा होगा, उसको जाके जरूर से देख लेना। आपका अगर पूरा का पूरा स्क्वाड मान लो मर गया तो आप अपने स्क्वाड को कैसे इजीली सेफली रिवाइव दे सकते हो वो मैं बताने वाला हूँ। देखो इस जगह के ऊपर एक रिवाइवल पॉइंट है, ये तो मेरे को दिख रहा है, बट अगर एनिमी ऊपर मान लो है तो आप अकेले कैसे वहां पे दे सकते हो, क्योंकि वो लोग अपना स्क्वाड लेके आके आपको मार देंगे। तो आपको ये व्हाइट कार लाके ऐसे बिल्कुल यहाँ पे चिपका देने का, निकलोगे तो आप इसके अंदर आ जाओगे। मजे की बात यह है कि दो चार जंप के ऊपर आपको रिवाइवल पॉइंट देखने मिल जाएगा। आपको उसके ऊपर खड़ा नहीं होना है, उसके नीचे भी खड़े रहोगे ना तो भी वो रिवाइवल पॉइंट जो है वो चार्ज होता जाएगा और आप अपने एनिमी के सामने ही अपने दोस्त लोगों को रिवाइव दे सकते हो। बट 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 बहुत सारे लोगों को ये भी बोलना है, पंकज भाई देखो यहाँ पे तो आपने रिवाइव दे दिया, बट हर वक्त हम यहाँ पे थोड़ी आ सकते हैं, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है जोन से वो बहुत ज्यादा दूर रहता है और अगर हम रिवाइव देंगे तो हम ही खत्म हो जाएंगे। तो आपको एक बढ़िया सी जगह दिखाता हूँ। ये देखो न्यूरिक डैम के नीचे मैं जहाँ पे आया हूँ, जैसे आया हूँ इसी रूट से आना, व्हाइट स्पोर्ट्स कार लेके आना, गाड़ी को बिल्कुल ऐसे सटा देना और यहाँ पे इसके अंदर आके आपको सेट करना है और लीव कर लेना है। देखो आप ना उसके अंदर चले जाओगे, हाँ वो जो साइड पे है ना सीमेंट, उसके अंदर चले जाओगे। मजे की बात यह है कि यहाँ पे भी आपको एक रिवाइवल पॉइंट देखने मिल जाएगा। देखो मेरा स्क्वाड पूरा का पूरा यहाँ पे मर चुका है और मैं एक ऐसे सिचुएशन पे फंस चुका हूँ जहाँ पे मेरे चारों तरफ एनिमी है। देख सकते हो ऊपर फाइट चल रहा है, लोग मेरे ऊपर भी आके खड़े हैं, बट फिर मैं उन लोगों के आंखों के सामने अपने स्क्वाड को रिवाइव दे रहा हूँ जहां पे वो लोग कुछ कर भी नहीं पा रहे, अंदर फाइट चल रहा है। देखो बहुत भयंकर, मैंने अपने स्क्वाड को कर दिया रिवाइव और ऐसे भी आप लोग अपने स्क्वाड को रिवाइव दे सकते हो। Last but not the least, हम सभी को पता है ग्रेनेड कितना ज्यादा पावरफुल होता है। एक मैच पे उसका रोल कितना ज्यादा अहम होता है। किसी भी एनिमी को आप इजीली नेड से नॉक कर सकते हो। बट मैं आपको इस मैप पे ऐसी जगह दिखाने वाला हूँ जहां पे आप नेड के सामने खड़े तो रहोगे बट आपको डैमेज बिल्कुल नहीं पड़ेगा। तो आप अपने दोस्त लोगों को वहां पे चौंका सकते हो। फर्स्ट प्लेस आपको ये वाला जगह पिक के नीचे सेंटोसा के साइड पे मिल जाएगा और यहाँ ये जो खंडर वाले जगह पे एक फ्रेम रखा हुआ है उसके पीछे नेड अगर आप फेंकते हो और आप उसके सामने भी जाके खड़े हो जाते हो ना, आपको डैमेज बिल्कुल नहीं पड़ता है। बट थोड़ा सा ध्यान रखना, अगर नेड आपका उसके पीछे ना जाके थोड़ा साइड पे रुकता है तो आपको पूरा डैमेज पड़ने वाला है। Don't be sad, मैं आपको बहुत सारी जगह बताने वाला हूँ। सेकंड है अपना सेंटोसा का ये वाला घर, शायद से बहुत सारे लोग इसको mythbusters वाले वीडियो पे देखे होंगे। ये जो यहाँ पे बहुत सारे बॉक्सेस रखे गए हैं, इसके अंदर आपको नेड फेंक देना है। आप उसके सामने जाते हो तो आपको डैमेज बिल्कुल नहीं पड़ने वाला। हम्म पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। अपना थर्ड वाला जो प्लेस है वो है पोचिनोक के ये वाले वुडन हाउस। आपको यहाँ पे एक छोटा सा वुड का बक्सा दिख रहा होगा, उसके पीछे आपको नेड फेंक देना है और आप उसके सामने लेफ्ट पे राइट पे कहीं पे भी खड़े हो सकते हो। और देखो क्या होता है, बूम। आप इमेजिन कर लेना क्योंकि ये फटेगा नहीं। सुपर thanks to Ravi भाई जिन्होंने इस कंटेंट को बनाने के लिए मुझे बहुत ज्यादा हेल्प करा है। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो, हमारा एफर्ट आपको समझ आया तो प्लीज इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक करना। आशा करते हैं पंद्रह हजार लाइक के लिए। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। होप करते हैं तीन मिलियन सब्सक्राइबर्स के लिए। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।